अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, बैंक और मुफर्रद सूद इस सबक में हम बैंक से रकम का लेन देन इस टॉपिक के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। बैंक से रकम का लेन देन कौन कौन कर सकता है और किस तरह से किया जाता है, इसके बारे में इस वीडियो में मालूमात हासिल करेंगे। जैसा स्क्रीन पर आप लोगों के सामने एक तस्वीर नज़र आ रही है जिसमें मुख्तलिफ़ किस्म के अफराद आपको नज़र आ रहे होंगे। ये तमाम ही बैंक से रकम का लेन देन करते हैं। रोज़मर्रा ज़िंदगी में हम सब पैसों का लेन देन करते ही रहते हैं। आइए देखते हैं कि बैंक में कौन कौन और किस तरह से पैसों का लेन देन करते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे ताजिर। ताजिर बैंक से किस तरह लेन देन करते हैं? तो ताजिर अपनी तिजारत के लिए बैंक से लेन देन करते हैं। ये बैंक में खाता खोलते हैं, इसमें तिजारत के ज़रिए होने वाले नफ़ा, इसकी रकम को जो है तो ये महफूज रखते हैं। साथ ही अगर तिजारत में नुकसान हो जाए और पैसों की किल्लत हो तो हस्ब ज़रूरत बैंक से कर्ज़ भी ले सकते हैं। इसके बाद में तालिब इल्म अपनी स्कॉलरशिप जो सरकार की तरफ से उनको मिलती है ये बैंक के ज़रिए हासिल कर सकते हैं। इसी के साथ साथ अपनी पढ़ाई को आगे जारी रखने के लिए बैंक से कर्ज़ भी ले सकते हैं। इसी तरह पेशेवाराना लोग जैसे डॉक्टर, वकील, टीचर अपनी तनख्वाह और जमाशुदा रकम महफूज रखने और निकालने के लिए बैंक का इस्तेमाल करते हैं। साथ ही साथ ये हस्ब ज़रूरत बैंक से कर्ज़ भी ले सकते हैं और वक्त पर इसकी अदायगी करना लाज़मी होता है। इसके बाद किसान अपनी साल भर की जमाशुदा रकम महफूज रखने और निकालने के लिए बैंक में खाता खोलते हैं ताकि वो ज़रूरत के वक्त इन पैसों को इस्तेमाल कर सके। साथ ही साथ सरकार की तरफ से जब फसल की पैदावार का वक्त होता है तब किसानों को कर्ज़ मुहैया किया जाता है और ये कर्ज़ फसल के निकल जाने के बाद उसे बेचने पर जो पैसा हासिल होता है उसके ज़रिए अदा करवाया जाता है। नंबर 5, महिला बचत गट। महिला बचत गट की औरतें भी अपनी जमाशुदा रकम महफूज रखने और निकालने के लिए बैंक में खाता खोलते हैं। साथ ही मुख्तलिफ़ सहूलियात के बिना पर इनको कर्ज़ दिया जा सकता है।